कि शादर नवश्कार साथियों आपका यूटूब चैनल डॉक्टर इस्वी तिवारी में स्वागत बंदन साथियों आज हम आपके बच्ची की एक बहुत ही प्रमुक्ष समस्या की महत्यकों जानका रिदुगा साथियों अकसर इस समस्या से आपका बच्चा परिशान हो जाता है चुकि मैं इस समस्या को आज आपके सामने इस लिए डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहा हूं कि ये बहुत ज़्यादा मेरे पास खुदी कोयरी बहुत ज़्यादा आती है और लोग इस समस्या से बहुत दिशिता ही बामतुनकोल। ज़्यूरस भॉक लाज समय चुल मेरे बच्छ्क को पेट साप नहीं होते हुग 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 है। आफच्छी बात है। आफपि अफचेया अगेशसा से गिसे, भुख भुख दे परणते हैं, तो वarto theया, होता जा रहा है उसको बुखार बुखार जीशा रहता है यानि इस तरह की समस्या है का मेरे बच्टे को हो रही। कि Whatsapp ुद्वारा और जब जो है अल्ट्र सांदिया सिटी स्केंश कराए जाता है कि उसके आतों में गाठ कि समस्या दिखती है यानि मेसेंट्रिक लिम फेटिनों पैथी यानि उसके आतों में गाट हो जाती है अब आप सोचते हैं कि यार यह क्या बला है अब क्या करें साथियों मैं डॉक्टरेश वित्युआ रही आज आपको अपने यूटुब चैनल के माध्यम से आपके बच्चे की इस समस्या का अस्थाई समधान बत बताऊंगा ही इसके साथ ही साथ आपको प्रमाण के साथ प्रस्तुति बिप्ताऊंगा इसलिए कि एक बहुत यह टिपकल समस्या है जब आप अक्सर इसको ले करके खास दोर से माडर्न मेडिसिंग में जाते हैं एलोपईधी ची किस्वार जाते हैं तो आपको जो है कभी जो है कई तरह के बाति कि जाती है कि इसके आंतों में टीवी हो गई कैंसर हो सकता है और आप दर जाते हैं खफ़दाने की कोई बात नहीं है सबसे बड़ी चीज क्या होगी कि आपको आपके चहरे पर मुश्कान तब आएगी जब आप देखेंगे कि नहीं मेरे जैसा सेकड़ों बच्चे डाक्ष साब के हाँ ठीक हुए हैं मैं वीडियो के लास्ट में बच्चों का जो ठीक किया गया उसका डिस्क्रिप्शन भी डाल दूँगा इसलिए आपको पूरी जानकारी ध्यान से सुनना हूं सबसे प्रमुख चीज क्या होता है कि हम कारण जानते हैं कि किस कारण से आपके बच्चे को समस्य हो जाते हैं तो सबसे प्रमुख कारण क्या है वहीं आपका लाड़ प्यार दुलार जो मांग रहा है देदे रहें खाने को यह नहीं ध्यान दे रहे हैं कि आतों को किस ज्यादा रुके ना यानि अगर आप उसको हमेशा बाहर की चीज़ें फास्ट पूड हुआ मैदे वाली चीज़ें हुई तेल मसाले वाली चीज़ें हुई आप जो है इस तरह की चीज़ दे रहे हैं तो निस्चित रूप से उसको यह समस्या हो जाएगी है मैं कभी-कभी इस्ति ये भी होती है कि अगर आपको यह मैं रहे है यानि कि आपको इस तरह की समस्या परिवार अगर लाइफ स्टाइल जो है बच्चे का बहुत ही सही नहीं हो फिजिकल वर्क जादा नहीं कर रहा हैं बिल्कुल ही फिजिकल वर्क से दूर है तो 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 भी इसको यह समस्या देखने को मिलती है अण कि अब इसकी लख्षण क्या क्या होते हैं लख्षण कि अगर बात करें लख्षण मे बात delivers में होता है कि सबसे प्रमुग lavender क्या होते हिप कि अवज़न कम होना बच्य में लगेगा कि इसका स्वास्त का विकास नहीं हो रहा है सरीर में से हरारत रहती कभी कभी उखार बहुत तेज भी हो जाता है इसके साथिसाथ उसका पेट सही से साप नहीं हो अक्सर क्या करेगा चाल दर्द किसिकायद करें कभी-कभी तर्द बहुत तेज होने लगता बहुत जैसे नम्लों क्या आते हैं बच्चा बिल्कुल चट पठाने लगता है तरफडाने लगता तो यह तक इस्तिती आ जाते हैं अब इससे बचाओ के अगर हम बात करें तो बचाओ साथी वही सिंपिल है कि बच्चे का खान पान रहां साहन देखिए उसे बाहर की जादा मत दीजे पॉस्टी का हर जादा दीजे फाइबर वाली चीज़ें जादा दीजे जिसमें से कि उसका इस टूल जो है आतों में जादे रुकने नपागे अब हम इसमें आपको इलाज के अगर बात होगी और आप गए होंगे तो यह बात जरूर आपको सुनने को मिली होगी कि डग साब यह बताया जा रहा है कि हमारे बच्चे को आतों में टीवी कुछ लोग तो टीवी का जो है इलाज की शुरू कर देते हैं तो साथियों जरूरी नहीं है कि हर आतों में अगर इंफेक् समस्याओं के लिए निश्ची तुरूप से किसी बर्दान से कम नहीं है और ऐसे हजारों लोगों को यह जीवंधान हजारों बच्चों को इस तरह की समस्याओं से जो है समधान किया गया है अब आपको किसी भी अच्छे होमेपैथिक चिकित सक्से आपको संपर करके और ब साथियों आपको मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूं कि मैं डॉक्टर एश्मी तिवारी अपने इसी चैनल पर आप देखिएगा प्लेइलिस्ट में जाकर कि माई क्योट पेसे में जबाब जाएगा तो देखिएगा कि ऐसे हमारे प्यारी बच्चे जो जिनके माँ बाप इ लिकते थी सबसे प्रहुकता था बच्चे का ग्रोथ नहीं हो रहा था विकास नहीं हो रहा था उसका दर्द हो रहा था सब सही हुआ अब लोग क्या करते हैं कि जैसे किसी को मैंने सही किया है वो दो साल बाद आया बच्चे को देखें तो उन्होंने पिछला अपना समय बताया कि डग सब जब से आपका इलाज किया उसके दो-तिन साल पहले मेरे बच्चे का ग्रोथी नहीं हो रहा था लेकिन जब से आपका इ सब्धिण होती होती है वो लोग आपकर करते ही डर सब्धैन साब आपने मेरे बच्चे को जीवद्दान दे तो शासे हूं यह हो भी पैठी की ही कृप यह हैं हो मिवव भी कही प्रभाव है कि इस तरह की समस्यायां जो आपके बच्चे को जिसको के लेकर कि आप बहुत ज़्यादा परेशान थे उसको हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं तो शाथी में आपका बेटा स्वस्त रहें मस्त रहें आप अच्छे तरीके से उसके साथ इंजवाय कर सकें इसलिए कि जब बच्चे स्वस्त होते हैं तभी घर का महौई सही रहता है त तो आप बिल्कुल घवडाईए नहीं बिल्कुल भी आपको घवडाने की जरूद नहीं है आप अपने छेतर के किसी भी अच्छे होमोपेथिक चीकित सकते संपर करके इलाज कराईए मेरे लाइक कोई सेवा हो आप फोन करके क्लिनिक में कल्यानम सेवा की किसी भी नहीं बहुत बहुत धन्यवाद जय हिन जय भाड़ाई